हेलो गाइस, आज हम बताएंगे facebook के password को कैसे फॉरगेट करना है। अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं है और जीमेल आईडी भी नहीं है तो भी अपना facebook के password को रिकवर कर सकते हैं, फॉरगेट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के बाद से आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से facebook के password को फॉरगेट करना है। आपका पुराना से पुराना अकाउंट है जिसका password आप भूल चुके हैं और वो अकाउंट छोड़ चुके हैं, आप अपना नया अकाउंट क्रिएट करने के बारे में सोच रहे हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद से उस अकाउंट को आप फिर से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों welcome back my YouTube channel Outgoing Tech में, मैं हूं आपका इमरान भाई। तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। फाइनली गाइस हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुके हैं और मैं अब facebook एप्लीकेशन को ओपन करता हूं। ओपन करने के बाद से दोस्तों मैं आपको कुछ बात बताना चाहता हूं। अगर आप मोबाइल नंबर से अपना facebook आईडी को बनाए हैं तो आप यहां पे मोबाइल नंबर डालकर अपना password को फॉरगेट कीजिएगा। अगर आप अपना ईमेल आईडी से बनाए हैं तो अपना ईमेल आईडी डालकर अपना password को फॉरगेट कीजिएगा। तो दोस्तों मैं अपना मोबाइल नंबर से भी बनाया हूँ। तो दोस्तों आप किस चीज़ से बनाए हैं ये आप जानते हैं कि आप अपना मोबाइल नंबर से बनाए हैं कि ईमेल आईडी से बनाए हैं। ईमेल आईडी को डालने के बाद से दोस्तों आपको क्लिक करना पड़ेगा फॉरगेट password पर। फॉरगेट password पर क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको दिखाई देगा यहाँ पर फॉरगेट password पर क्लिक करने के बाद से दोस्तों अगर आपको अपना मोबाइल नंबर पर ओटीपी चाहिए तो आप यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। अगर आपको ईमेल आईडी पे ओटीपी चाहिए तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं अपना मोबाइल नंबर पर ओटीपी लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दे रहा हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद से दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा कंटिन्यू पर। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपके पास एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे ओटीपी आ चुका है और मैं अब इसे सबमिट कर दे रहा हूँ। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने अपना ओटीपी को यहाँ पर डाल दिया है। डालने के बाद हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है क्रिएट ए न्यू password. तो दोस्तों आपको अपना न्यू password को डालना पड़ेगा जिससे आपका facebook एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, facebook आईडी आपका ओपन हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं अपना यहाँ पर न्यू password डालने के लिए तो आप डाल सकते हैं, वरना आप यहाँ पे स्किप करके भी अपना facebook आईडी को ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे अपना password, न्यू password को क्रिएट कर दे रहा हूँ। दोस्तों मैं अपना यहाँ पे न्यू password को डाल देने के बाद से दोस्तों मुझे कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा password change हो जाएगा। फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा facebook का password change हो चुका है और चेंज होने के बाद से दोस्तों मैं यहाँ पे facebook अपना यूज़ कर रहा हूँ और facebook चला रहा हूँ। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। फाइनली गाइस आपने देख लिया होगा कि मैं एक एक स्टेप को बहुत ही बारीकी से आपको समझाया हूं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और बहुत ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों फटाफट लाइक कीजिए, हमारे चैनल को Subscribe कीजिए और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों कोई भी कमेंट है या कोई भी सवाल है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।